भारत और इंग्लैंड के बीच ये खेला गया पहला टेस्ट मैच बारिश की भेंट चढ़ गई। किसी ने सोचा भी नहीं था जीते हुए मैच को टीम इंडिया ऐसे गवा देगी और मैच ड्रॉ हो जाएगा। आपको बता दें, टीम इंडिया को मैच के पांचवें दिन जीत के लिए मात्र एक सौ सत्तावन रनों की दरकार थी और क्रीज पर मौजूद थे भारत के हिटमैन Rohit Sharma और टीम इंडिया की दीवार Chateshwar Pujara. टीम इंडिया के हाथ में नौ विकेट था। सब मान चुके थे कि टीम इंडिया ये मैच आसानी से जीत जाएगी। इंग्लैंड की टीम की धक धक थी क्योंकि वो जान चुके थे कि ये मैच वो हारने वाले हैं, लेकिन इंग्लैंड के ऊपर मौसम का आशीर्वाद बरसता रहा और बारिश रुकने का नाम नहीं लिया और भारत की जीते हुए मैच को ड्रॉ के साथ संतुष्ट होना पड़ा। आपको बता दें, भारत और इंग्लैंड के बीच पांच टेस्ट मैचों की सीरीज खेली जानी है और ये टेस्ट सीरीज दोनों ही टीम के लिए बेहद खास है क्योंकि इंग्लैंड टीम चाहेगी कि वो अपने घर पर ये सीरीज ना हारे, तो वही टीम इंडिया इंग्लैंड को उसी की घर में चारों खाने चीत करने की सोचकर इंग्लैंड पहुंची है। लेकिन अब जिस तरीके से पहला मैच ड्रॉ हो गया उससे कहीं ना कहीं टीम इंडिया मायूस तो ज़रूर होगी। भारत और इंग्लैंड के बीच दूसरा टेस्ट मैच अब 12 तारीख से खेला जाएगा। दोनों ही टीम की नज़र अब दूसरे टेस्ट पर टिकी होगी, तो ऐसे में देखना होगा कि ये दूसरा टेस्ट मैच की कौन सी टीम बाजी मारती है या फिर दूसरा टेस्ट मैच में भी बारिश की भेंट चढ़ जाएगी। इस बारे में आपका क्या है राय नीचे कमेंट्स में बताइए। साथ ही वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।